हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे जो कि रिलेटेड होगा आपके HNBU के BSc Nursing या जो भी आपके कोर्सेज है ANM, GNM और पैरामेडिकल, तो उसकी जो Mop Up Round की काउंसलिंग है उसके हम लोग जो है इंस्ट्रक्शंस देखने वाले हैं कि काउंसलिंग जो है उसमें कितनी फीस लगेगी, किस किस चीज़ का ध्यान रखना है, वो सारे इंस्ट्रक्शंस का जो पीडीएफ है वो मैंने ऑनलाइन डाउनलोड करा है। तो आ, वो जो इंस्ट्रक्शंस है वो मैं हम जो है अच्छे तरीके से समझने वाले हैं, क्योंकि काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन करने से पहले अगर आप ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ लोगे तो आगे आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो I hope आपने कल वाली वीडियो देख ली होगी, मैंने बता दिया था सीट मैट्रिक्स कैसे चेक करनी है, ठीक है। भले आपने सेकंड राउंड में काउंसलिंग कराई, फर्स्ट में कराई है, किसी में भी नहीं कराई है, किसी में भी आपको सीट नहीं मिली, लेकिन Mop Up Round में जरूर पार्टिसिपेट करना। पाँच सौ रुपये के बारे में मत सोचना, क्योंकि देखो कुछ भी हो सकता है, सीट मिल भी सकती है, नहीं भी मिल सकती है, ठीक है। लेकिन कम से कम ये सोच के चलना कि चांसेस हैं सीट मिलने के, ओके। तो ये मत सोचना कि बेकार है हम छोड़ देते हैं, अगर किसी के पास कोई ऑप्शन नहीं है तो Mop Up Round में ज़रूर पार्टिसिपेट करना, ठीक है। अपनी रैंक के बारे में मत सोचना कि मेरी रैंक तो इतनी ज़्यादा है, ओके। तो यहाँ पर जो है हम लोग ये देख लेते हैं क्या क्या इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था जैसे कि आपके पास आज से लेके चार दिन है आपके पास, ठीक है। तो तब तक जो है आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो यहाँ लिखा है कि आ, क्या बोलते हैं, तो Mop Up Round के लिए लिखा हुआ है। अब यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं कि मॉपअप चरण की काउंसलिंग प्रक्रिया में सम्मिलित होने हेतु पात्रता, ठीक है, मतलब जो एलिजिबिलिटी है वो क्या होगी Mop Up Round में पार्टिसिपेट करने के लिए। ये चारों पॉइंट्स मैंने वैसे पढ़ लिए हैं, इसका साफ साफ मतलब है कि कोई भी पार्टिसिपेट कर सकता है, लेकिन फिर भी मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ। तो पहले वाले में तो यही लिखा है कि ऐसे समस्त इच्छुक आर्य अभ्यर्थी जिनके द्वारा हिमवती ये, ठीक है, 2021 में प्रतिभाग किया हो ऑनलाइन मॉपअप चरण काउंसलिंग में नियमानुसार, मतलब जिन्होंने एंट्रेंस एग्जाम दिया था वो एलिजिबल है। ऐसी अभ्यर्थी जिन्होंने बोर्ड द्वारा प्रथम या द्वितीय चरण काउंसलिंग में आवंटित सीट पर निर्धारित समय समय अंतर्गत प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण ना की गई हो और मॉपअप चरण में सीट आवंटन हेतु प्रतिभाग करना चाहते हो तो वो नियम अनुसार प्रतिभाग कर सकते हैं, ठीक है। मतलब फर्स्ट और सेकंड राउंड में जिसको भी सीट नहीं मिली है या फिर वो एडमिशन नहीं ले पाए तो वो Mop Up Round में इस तरीके से एलिजिबल है, ठीक है। तो उसके बाद है ऐसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा प्रथम या द्वितीय चरण में आवंटित हुई सीट पर निर्धारित तिथि तक प्रवेश कार्यवाही पूर्ण कर ली गई है तथा वे सीट अपग्रेडेशन हेतु विस्तारित मॉपअप चरण में प्रतिभागी सम्मिलित होना चाहते हैं, ठीक है। सपोज अगर आपने फर्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करा था, आपको कॉलेज मिल गया, सपोज सेकंड राउंड में भी आपने अगर अपग्रेड करा है अपना कॉलेज और तब भी आपको कॉलेज मिल गया, तो उसके बाद जब अगर आप फर्दर अपडेट करना चाहते हो तो आप Mop Up Round में जो पार्टिसिपेट कर सकते हो। फिर ऐसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा प्रथम या द्वितीय चरण में आवंटित सीट पर निर्धारित तिथि तक प्रवेश न लिया गया हो अथवा प्रवेश लेने के उपरांत अपना प्रवेश निरस्त करवा लिया गया हो, वो भी ऑनलाइन मॉपअप काउंसलिंग चरण में प्रतिभाग सम्मिलित हेतु अर्ह होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि अगर सपोज आपने एडमिशन ले लिया था और उसके बाद जो है मान लो अगर आपने एडमिशन अगर कैंसिल भी करा रही है किसी कॉलेज से, तब भी आप जो है Mop Up Round में पार्टिसिपेट कर सकते हो। फिर नेक्स्ट है ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम या द्वितीय चरण काउंसलिंग में पंजीकरण ना कराया हो और मॉपअप एवं आगामी चरण में सीट आवंटन हेतु प्रतिभाग करना चाहते हो, ठीक है। जिसने फर्स्ट और सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करा है तो वो भी जो है Mop Up Round में डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ओके।
और वो मैं बता दूँ क्लियर कि इसमें मैंने ऐसा कुछ भी नहीं देखा कि जो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जिससे फिफ्टी परसेंट से कम मार्क्स जिसके होंगे वो पार्टिसिपेट कर सकता है। तो उनके लिए ऐसा कोई भी नया रूल नहीं आया तो वो अभी भी काउंसलिंग से बाहर ही है, ठीक है? तो जो फिफ्टी परसेंट से कम वाले बच्चे हैं, वो एलिजिबल नहीं होंगे। फिर नेक्स्ट है ऑनलाइन मॉपअप चरण काउंसलिंग हेतु पंजीकरण शुल्क, ठीक है? तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपकी क्या होगी? नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फ़ीस होने वाली है, जो सभी को जमा करनी पड़ेगी, ठीक है? और उसके बाद प्रक्रिया यहाँ पर दी है, ये मैं आपको बता दूँगा कि कैसे अपनी चॉइसेस वगैरह फिल करनी है, ठीक है? तो पहले अपनी फ़ीस वगैरह पे करनी होगी, उसके बाद अपना कुछ जो सर्टिफिकेट वगैरह आपने मतलब जिस भी कैटेगरी को उसका सर्टिफिकेट नंबर वगैरह डालना पड़ेगा आपको, जैसे आपने पहले करा था, ठीक है, फ़र्स्ट और सेकंड राउंड की तो उसी तरीके से ये होगा। और इसमें यह है कि पंजीकरण करने के उपरांत ऑनलाइन आवेदन फॉर्म में भरते समय वांछित अभिलेखों की सूचना नवीन चॉइस फिलिंग करना अनिवार्य होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपकी कोई प्रीवियस वाली चॉइसेस अगर आपने फिल कर रखी हैं तो वही वाली होंगी इस बार। आपको जो है नई तरीके से अपनी चॉइसेस फिल करनी होंगी। अगर मान लो आ, क्या बोलते हैं अगर कोई भी पार्टिसिपेट कर रहा है भले आपने फ़र्स्ट राउंड में करा नहीं करा उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता लेकिन आपको जो है मॉपअप राउंड में अपनी जो चॉइसेस है वो नए तरीके से फिल करनी पड़ेंगी ओके? और बस यही चीज़ इसमें लिखी हुई है और बाकी इसमें लिखा है कि संशोधन के लिए इसमें दो सौ रुपये लिखे हैं। सपोज़ अगर चॉइस फिलिंग आपसे गलत हो जाती है आप चाहते हो बाद में उसको चेंज करना तो टू हंड्रेड रुपीज़ जो आप करेक्शन फ़ीस जो वो पे करके कर सकते हो ठीक है? और बाकी ये लिखा है कि मतलब ये कि जब तक आपकी लास्ट डेट है तभी तक तब तक जो है आप चॉइसेस को एडिट कर सकते हो और उसके बाद जो है अपने आप जो है वो लॉक हो जाएँगे, ठीक है? बाकी लॉक करने का भी ऑप्शन आएगा तो वो आप चेक कर लेना, ठीक है? तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ लिखी है और एक चीज़ यहाँ पर लिखी है कि यदि ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरते समय अभ्यर्थी द्वारा चॉइस फिलिंग को सेव करने के उपरांत लॉक नहीं किया जाता है तो अभ्यर्थी द्वारा भरी गई चॉइस को ऑनलाइन प्रणाली द्वारा निर्धारित समयावधि उपरांत स्वस्थ ही लॉक कर दिया जाएगा, ठीक है? सपोज़ आकर आपने लॉक नहीं करा है, ठीक है? वैसे लॉक करने में भी इतनी जल्दबाजी मत करना। अगर आपने लॉक नहीं करा और चॉइसेस को सेव करके रख दिया तो वही जो है आपकी फाइनल चॉइसेस बन जाएँगी और वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगी जब आपका रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा। ओके तो ये सारी वही पुरानी चीज़ें, बाकी इसमें इतना कुछ नया है नहीं, ठीक है? तो जिसको भी सीट अपग्रेडेशन करना है वो कर सकते हैं, बाकी यहाँ पर आरक्षण वगैरह के बारे में लिखा है। तो एक बार जो है सीट मैट्रिक्स अपने अपने कोर्सेज की सभी लोग चेक कर लेना, चाहे वो बीएससी नर्सिंग हो एएनएम हो जीएनएम हो या फिर पैरामेडिकल हो, ठीक है? तो उसकी सीट मैट्रिक्स चेक कर लेना और उसके अकॉर्डिंग जो है अपने कॉलेजेस को फिल करना। क्लियर हो गई इतनी बात? ठीक है? तो देख लो कहाँ पर अनरिजर्व की सीट्स खाली है, कहाँ पर ऐसी कैटेगरी की सीट्स खाली हैं। अब होगा ये कि सपोज़ अगर कोई स्टूडेंट, सपोज़ मेरे से किसी ने पूछा था कि ईडब्ल्यूएस का मैं हूँ और ईडब्ल्यूएस की कोई भी सीट अगर वैकेंट नहीं है तो हम क्या करें, ठीक है? तो अगर आप ईडब्ल्यूएस के हो तो आपको जो है जो सीट मिल सकती है वो खाली अनरिजर्व कोटा से मिल सकती है। वो कैसे मिलेगी? अगर मान लो आप अनरिजर्व कैटेगरी की जो मेरिट लिस्ट है उसमें अगर आप ऊपर की तरफ़ आ रहे हैं, आपकी रैंक अच्छी आ रही है उसमें, तो आपको जो है Mop Up Round में सीट मिल सकती है, ठीक है। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि ईडब्ल्यूएस की सीट नहीं है तो ईडब्ल्यूएस वाले पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ठीक है। अगर कोई भी ऐसा कॉलेज है जहां पर सपोज एससी की सीट नहीं है, एसटी की सीट नहीं है, ओबीसी की सीट नहीं है और अनरिजर्व की सीट है, तो वो अनरिजर्व में जाकर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि अगर अनरिजर्व की सीट नहीं है और खाली एससी या एसटी की सीट है तो खाली एससी और एसटी कैटेगरी वाले ही स्टूडेंट्स वहां पर अप्लाई कर सकते हैं उस कॉलेज में, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना, वहां पर अनरिजर्व वालों को या फिर दूसरी कैटेगरी को सीट नहीं मिलेगी। सिर्फ अनरिजर्व कैटेगरी की अगर सीट वहां पर किसी भी कॉलेज में खाली है तो सबके लिए चांसेस हैं सीट वहां पर लेने के। लेकिन अगर किसी और कैटेगरी की सीट वहां पर होगी तो सिर्फ वही कैटेगरी वाले स्टूडेंट जो है, अगर मेरिट लिस्ट में वो उसका नाम ऊपर होगा तो वही जो है सीट ले सकता है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना और जल्दी से जल्दी अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना। बाकी आज मैं आ, कोशिश करूंगा कि वीडियो आपके लिए अपलोड कर दूं कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, चॉइसेस वगैरह लॉक कैसे करनी है। वैसे आपको पता ही होगा कैसे करनी है क्योंकि प्रीवियस राउंड में आप ऑलरेडी कर चुके हो, तो I hope आपको ज्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि इसमें ऐसा कुछ नया नहीं है, ठीक है। सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज आपको फीस पे करनी है, अपनी चॉइसेस सेलेक्ट करनी है और चॉइसेस को लॉक कर देना है, ठीक है। लॉक करने में इतनी जल्दबाजी मत करना क्योंकि अगर सपोज आपका एक दो दिन बाद मूड चेंज हो जाता है कि नहीं हमने ये गलत डाल दिया है तो हम इसको चेंज कर लेते हैं, तो उसके लिए जो है आपके पास ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन जल्दी से जल्दी कर लीजिए और मॉपअप राउंड में सभी लोग पार्टिसिपेट करें, जितने ज़्यादा पार्टिसिपेट करेंगे उतना अच्छा रहेगा क्योंकि आप ये मत सोचना कि मॉपअप राउंड में जो है हमको सीट नहीं मिलेगी, हमारी रैंक तो बहुत ज़्यादा है, ऐसा बिल्कुल मत सोचना, कम से कम एक ट्राई मार लो, ओके, ठीक है। और बाकी मैंने एक जीएनएम नर्सिंग से रिलेटेड वीडियो डाली थी, अगर जीएनएम नर्सिंग में किसी को डायरेक्ट एडमिशन चाहिए मेरिट लिस्ट के बेसिस पर, अपनी क्लास ट्वेल्थ की परसेंटेज के बेसिस पर, तो वहां पर राजस्थान में जो है फॉर्म्स निकले हुए, मैंने कल वीडियो अपलोड करी थी, अगर वो वीडियो देखनी होगी तो आप देख लेना, आपको उससे काफी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। जीएनएम का कोर्स जो है वो थ्री इयर्स का कराया जा रहा है, गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस दोनों ही है, ओके। तो इतनी इन्फॉर्मेशन मुझे यहाँ पर देनी थी और ये वीडियो जो है आपको अगर हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ठीक है। इनकेस कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हो, okay. So thank you and have a nice day.